दोस्तों, ये लाल चींटियां इन काली चींटियों पर तिल्लियों से हमला करती है। फिर ये काली चींटियां भी इनका मुंह तोड़ जवाब देती है। ये कान साफ करने वाले ईयरबड से इनके ऊपर हमला करती है, कुछ दवाइयां फेंकती हैं और नमक फेंकती हैं, जिससे लाल चींटियां वहां से भागने लगती हैं। तभी ये लाल चींटियां एक बार और हमला करती हैं, जिससे उनके घर में छेद हो जाता है। वो लोहे का कंचा सीधा इन लाल चींटियों के ऊपर ही आकर गिरता है। अब यहाँ पर ये काली चींटियों को बहुत गुस्सा आता है और ये अपना रॉकेट तैयार करने लगती हैं। और तभी यहाँ पर काली चींटी आती है और माचिस में से एक तिल्ली निकालती है और ऊपर चढ़कर घिसने लगती है और उस तिल्ली में आग लग जाती है। वो उस तिल्ली से एक रॉकेट को जला देती है, जिससे वो रॉकेट आसमान में जाकर लाल चींटियों पर गिरता है और बहुत सारी लाल चींटियां मारी जाती है। लेकिन इन बेचारी काली चींटियों के पास केवल एक ही माचिस की तिल्ली बची होती है और इन लाल चींटियों को गुस्सा आता है और इन पे लगातार हमले करती जाती है। अब तभी इनके पास एक फेल पास वाला कीड़ा होता है जो बहुत ही समझदार होता है। दोस्तों, बचपन में किस किस ने इस कीड़े को उंगली पर बैठाकर फेल पास कहा है, कमेंट में जरूर बताना।